हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Nadeem Haidar है और इस वीडियो के अंदर हम पढ़ेंगे international covenant on civil and political rights 1966 या फिर 1976। देखिए यहाँ पर मैंने बोला 1966 या 1976, तो ये 1966 क्यों, मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ये जो international covenant on civil and political rights हुआ था ये 1966 में हुआ था, पर ये इफेक्ट में जो आया ये आया था ट्वेंटी थर्ड मार्च 1976। इसके बारे में बात करते हैं। जो कोविनेंट है इसके जो प्रोविज़न है, मैं मोस्टली जो प्रोविज़न थे वो सारे ही जो ट्रेडिशनल सिविल और पॉलिटिकल राइट्स है, जो कि यूडीएचआर में, जो हमने ऑलरेडी इस पर मैं वीडियो बना चुका हूँ, तो universal declaration of human rights 1948 के अंदर जो सिविल और पॉलिटिकल राइट्स दिए थे, तो उन्हीं के बिहाफ पर, उन्हीं राइट्स को लेकर जो है ये इंटरनेशनल कोविनेंट हुआ था 1966 के अंदर। हालांकि जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो इफेक्ट में आया वो ट्वेंटी थर्ड मार्च 1976 के अंदर आया। और इस कोविनेंट की अगर बात करें तो इसके अंदर 53 आर्टिकल्स हैं और ये 6 पार्ट में डिवाइड है। तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड जो पार्ट है ये बात करते हैं वेरियस टाइप के राइट्स और फ्रीडम जो है उसके बारे में। और फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ पार्ट की अगर बात करें तो ये बात करते हैं जो इम्प्लीमेंटेशन प्रोसीजर हैं या उनसे रिलेटेड जो फॉर्मेलिटीज़ हैं उनके बारे में बात करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अब देखिए शॉर्ट में इसके प्रेम्बल के बारे में बात करते हैं कि इसके प्रेम्बल क्या कहता है। तो देखिए इसका जो प्रेम्बल है, अगर हम वैसे शॉर्ट में बात करें तो ये प्रेम्बल दो चीज़ों के ऊपर इसका डिपेंड करता है। एक तो यूनाइटेड नेशन चार्टर जो हमने पढ़ा था उसके ऊपर, और दूसरा UDHR, universal declaration of human right. अब देख लेते हैं हम प्रेम्बल में क्या है इसके। तो इसका प्रेम्बल कहता है कि जो कोविनेंट, इस कोविनेंट की मतलब कि जो civil and political rights covenant की जो भी स्टेट पार्टीज़ होंगी वो कंसिडर करेंगी वो सारे प्रिंसिपल्स जो कि प्रोक्लेम किए गए थे, जो कि उद्घोषणा की गई थी जिनकी यूनाइटेड नेशन चार्टर के अंदर। और उसमें क्या बोला था, उसमें ये था कि मैंने आपको बताया था कि इनहेरेंट डिग्निटी, मतलब इनहेरेंट डिग्निटी मतलब कि जो human rights हैं एक तरीके से वो इनहेरेंट हैं सभी में, और ये इनहेरेंट डिग्निटी लोगों को मतलब कि डिग्निटी कह सकते हैं, इज्जत कह सकते हैं, गौरव कह सकते हैं। तो मतलब कि जितने भी पीपल हैं, जितने भी लोग बाग हैं, उनको इक्वली मतलब कि इज्जत मिलनी चाहिए बचपन से ही, मतलब कि जब से वो पैदा हुए हैं, इनहेरेंट जब से वो बॉर्न हुए हैं तब से ही उनको इज्जत मिलनी चाहिए, गौरव मिलना चाहिए, ये उनका एक तरह से राइट है। और जो ह्यूमन राइट हैं ये इनएलिनेबल राइट है, जिनको आप ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता, जिनको छीना नहीं जा सकता, ताकि जो लोग हैं वो फ्रीडम से, आज़ादी से रह सकें और इस वर्ल्ड में जो है एक तरीके से पीस जो है स्थापित हो सके। और आगे प्रेम्बल में अगर बात करें तो ये रिकॉग्नाइज़ करता है जो यूडीएचआर में, universal declaration of human rights में उसमें मेंशन है कि, उसमें ये चीज़ मेंशन है कि जो ह्यूमन बीइंग है वो सिविल और पॉलिटिकल फ्रीडम को और साथ में फ्रीडम फ्रॉम फियर, मतलब कि डर, बिना किसी, बिना किसी डर के रहना, मतलब कि किसी भी तरह के कोई डर ना हो, या फिर जो मैंने आपको बताया कि एंजॉय करना सिविल और पॉलिटिकल फ्रीडम को, ये तभी किया जा सकता है, तभी अचीव किया जा सकता है जब हर एक पर्सन को, हर एक पर्सन को सिविल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल, सोशल और कल्चरल राइट को मतलब कि एंजॉय करने दिया जाए, तो जब तभी ये चीज़ जो है अचीव की जा सकती है, तभी उनको डर से आज़ादी मिलेगी और तभी वो सिविल और पॉलिटिकल जो फ्रीडम है उनको एंजॉय कर पाएँगे। अब बात करते हैं इसके पार्ट्स की, जो हमने आपको सिक्स पार्ट बताए थे और फिफ्टी थ्री आर्टिकल थे, तो शॉर्ट में जो है इन चीज़ को समझ लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं पार्ट वन। तो पार्ट वन में क्या है, वो जर्नल आर्टिकल्स हैं जो कि आर्टिकल वन से लेकर थ्री और फाइव आर्टिकल, ये आर्टिकल इसके अंदर हैं। तो जो आर्टिकल वन है वो बात करता है सेल्फ डिटर्मिनेशन के बारे में बात करता है और ये कहता है कि जो भी इस मतलब कि जो स्टेट हैं जो कि इस कोविनेंट की पार्टी हैं, उनको चाहिए कि वो अपनी टेरिटरी के अंदर प्रमोट करे राइट ऑफ डिटर्मिनेशन को, राइट की रेस्पेक्ट करें, रेस्पेक्ट करें और साथ में जो प्रोविज़न यूनाइटेड नेशन चार्टर के अंदर दिए हैं उनकी भी रेस्पेक्ट करें और उनको भी डिटरमाइन करें, उनको भी प्रमोट करें अपनी टेरिटरीज़ में जो भी स्टेट पार्टीज़ हैं। अगर आर्टिकल टू की बात करें तो आर्टिकल टू यही कहता है कि जो स्टेट हैं, जो भी पार्टीज़ हैं, वो रेस्पेक्ट करें जो भी इंडिविजुअल्स हैं उसकी टेरिटरीज़ के अंदर रह रहे हैं, जो भी लोग बाग हैं उसके जुडिक्शन के अंदर आते हैं, तो उनकी रेस्पेक्ट करें बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के। कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए, ना ही रेस के बिहाफ पे, ना ही कलर के बिहाफ पे, ना ही सेक्स के बिहाफ पे, ना ही लैंग्वेज के बिहाफ पे, ना ही रिलीजन के बिहाफ पे, ना ही पॉलिटिकल या फिर किसी अदर ओपिनियन के बिहाफ पे, ना ही नेशनलिटी के हिसाब से, ना ही प्रॉपर्टी या बर्थ प्लेस, किसी भी तरह से जो है कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए। सभी को बराबर रेस्पेक्ट दें हर एक स्टेट अपनी टेरिटरी के अंदर। और इस सबसे रिलेटेड जो है हर एक स्टेट, हर एक पार्टी अपने यहाँ पर डोमेस्टिक लॉज के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके अंदर इन सभी स्टेप को, इन सभी चीज़ों को जो है, इन सभी प्रोविज़न को फॉलो करे, उससे रिलेटेड जो है लॉज कानून बनाए। और अगर किसी पर्सन का कोई राइट है या कोई फ्रीडम है जो छीनी छीनी जा रही है या फिर वॉयलेशन हो रहा है उसका, तो उसको इफ़ेक्टिव रेमेडी प्रोवाइड करे चाहे वो वॉयलेशन जो है किसी पर्सन के द्वारा की जा रही है या फिर ऑफिशियल कैपेसिटी में हो रही है, मतलब कोई भी public अथॉरिटी कर रही है चाहे, और वो रेमेडी जो प्रोवाइड होनी चाहिए वो एक कॉम्पिटेंट, जो कॉम्पिटेंट जुडिशियल या एडमिनिस्ट्रेटिव या कोई भी लेजिस्लेटिव अथॉरिटी है उनके द्वारा वो रेमेडी प्रोवाइड होनी चाहिए। आर्टिकल थ्री कहता है कि इक्वल राइट मिलना चाहिए मैन और वुमेन को, ताकि वो एंजॉय कर पाएँ जो भी सिविल और पॉलिटिकल राइट्स हैं। अब बात करते हैं पार्ट टू की, तो पार्ट टू में आर्टिकल फोर आता है और पार्ट टू है राइट इन इमरजेंसी। तो इस आर्टिकल में, आर्टिकल फोर में ये कहा गया है कि अगर किसी भी तरह की किसी भी टाइम पे कोई public इमरजेंसी आती है या फिर मतलब कि कुछ भी ऐसा चीज़ जो कि नेशन के अगेंस्ट हो, नेशन की, जिससे नेशन की सिक्योरिटी के अगेंस्ट हो, तो उस केस में जो भी राइट्स दिए गए हैं उनको पार्शली अबोलिश किया जा सकता है किसी भी स्टेट पार्टी के द्वारा, जहाँ पर भी public इमरजेंसी आती है या फिर जिस भी नेशन की जो, जिस भी स्टेट की जो है मतलब कि सिक्योरिटी को किसी तरह का डर हो और जिस भी स्टेट पार्टी के साथ ये खतरा हो तो वो एकदम मतलब कि कह सकते हो आप पार्शली अबोलिश कर सकते हैं, उन राइट्स को ख़त्म कर सकते हैं, और पर उनको इमीडिएटली बताना पड़ेगा जो भी अदर स्टेट पार्टीज़ हैं इस कोविनेंट की, तो उन सबको एकदम इन्फॉर्म करना पड़ेगा इस चीज़ के बारे में। और ये जो बताना पड़ेगा ये यूनाइटेड नेशन के जो सेक्रेटरी जनरल है उनके थ्रू बताना पड़ेगा, और साथ में जो है रीज़न भी बताना पड़ेगा कि क्या रीज़न है जिसकी वजह से वो उन राइट्स को जो है अबोलिश कर रहे हैं, ख़त्म कर रहे हैं उस टाइम के लिए। अब बात करते हैं पार्ट थ्री की, तो पार्ट थ्री बात करता है सब्सटेंटिव राइट। सब्सटेंटिव राइट में आर्टिकल सिक्स से लेकर ट्वेंटी सेवन तक आपके आर्टिकल आते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आर्टिकल सिक्स। तो आर्टिकल सिक्स कहता है कि किसी भी पर्सन को उसकी लाइफ से डिप्राइव नहीं किया जाएगा, वंचित नहीं किया जाएगा आर्बिट्रेरी तरीके से। मतलब कि किसी को भी बिना किसी वजह के जो है डेथ पनिशमेंट या सेंटेंस डेथ जो है नहीं दी जाएगी। सिर्फ जो सीरियस टाइप के जो क्राइम है सिर्फ उन्हीं के लिए जो डेथ पनिशमेंट है, जो डेथ पेनल्टी है वो दी जाएगी। आर्टिकल सेवन बात करता है कि किसी भी पर्सन के साथ कोई भी टॉर्चर या कोई क्रुएल्टी या फिर इनह्यूमन तरह की पनिशमेंट जो है नहीं दी जाएगी। और आर्टिकल एट की अगर बात करें तो ये स्लेवरी के अगेंस्ट, मतलब कि गुलाम नहीं बनाया जाएगा किसी को भी, तो प्रोहिबिशन अगेंस्ट जो है स्लेवरी ये है। और आर्टिकल एट में साथ साथ ये भी है कि अगर किसी पर्सन को इम्प्रिजमेंट दी जा रही है, सज़ा दी जा रही है, जेल में भेजा जा रहा है, तो उससे हार्ड लेबर नहीं कराई जाएगी, नहीं या किसी से भी जो है फोर्स लेबर कह सकते हो या कंपलसरी लेबर इस तरह की नहीं कराई जाएगी। सिर्फ कुछ चीज़ों को छोड़कर, जैसे कि किन से कराई जा सकती है, जैसे अगर कोई भी पर्सन है जो मिलिट्री में है तो उनको आप ये एक्सेप्शन है उसका, या कोई भी पर्सन ऐसी ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ा हुआ है जिसमें वो क्लाइमेटी कोई भी डिजास्टर आता है, मतलब कुछ भी ऐसी आपदा आती है नेचुरल तरीके से, प्राकृतिक तरीके से, तो उससे रिलेटेड वो कोई बचाव कार्य में लगा हुआ है, तो ये जो है इस श्रेणी में नहीं आएगा, मतलब कि कंपलसरी लेबर या फोर्स लेबर या हार्ड लेबर के उसकी कैटेगरी में ये चीज़ नहीं आएंगी। आर्टिकल 9 की अगर बात करें तो आर्टिकल 9 बात करता है राइट टू लिबर्टी के बारे में, आर्बिट्रेरी अरेस्ट के बारे में, कि मतलब किसी को भी मन मर्जी से किसी को अरेस्ट नहीं करना, किसी को बिना बात अरेस्ट कर लिया आपने अपनी मर्जी से, डिटेंशन उसे जेल में भेज दिया बिना मर्जी से। तो अगर कोई भी पर्सन कोई अरेस्ट किया जा रहा है तो उसको इन्फॉर्म करा जाएगा और जिस टाइम पे उसको अरेस्ट किया जाएगा उसको रीज़न बताया जाएगा कि किस रीज़न से उसको अरेस्ट किया जा रहा है और उसके अगेंस्ट क्या चार्ज है, ये उसको इन्फॉर्म किया जाएगा। और जिस पर्सन को अरेस्ट किया गया है, डिटेन किया गया है, उसको जो है जज के सामने, मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाएगा। कम से कम 24 घंटे के अंदर अंदर उसको जो है उसके सामने, मजिस्ट्रेट के सामने जो है पेश किया जाएगा और एक रीज़नेबल टाइम में उसके, उस पर्सन के ऊपर जो है वो ट्रायल चलना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं है कि आप लंबे टाइम तक उसको कस्टडी में रखो, उसके बाद उसको जो है ट्रायल स्टार्ट करो। और अगर जो डिटेंशन की गई है उस पर्सन की वो अनलॉफुल है, मतलब लॉफुल डिटेंशन नहीं है, तो उस केस में उस पर्सन को जो है रिलीज़ कर देना चाहिए। और जितने भी टाइम के लिए मतलब कि वो अनलॉफुल तरीके से डिटेंशन में रहा है या फिर उसको अरेस्ट किया गया है, तो उसके लिए कुछ ना कुछ उसको कंपनसेशन ज़रूर प्रोवाइड करने चाहिए। ये इसका उसका राइट है, राइट टू कंपनसेशन। अगर आर्टिकल 10 की बात करें तो आर्टिकल 10 बात करता है कि अगर कोई भी पर्सन है, एक्यूज्ड पर्सन है, तो उसको जो कन्विक्टेड पर्सन है उनसे अलग रखना चाहिए। उस राइट के बारे में बात करता है, मतलब उस एक्यूज्ड के अगेंस्ट जब तक कि वो गिल्ट ना साबित हो जाए तब तक उस पर्सन को जो है अलग रखना चाहिए जो और कैदी हैं या ऑफेंडर हैं जेल के अंदर। और अगर कोई जुवेनाइल पर्सन है, जो जुवेनाइल एक्यूज्ड है, तो उसको भी सेपरेट रखना चाहिए जो भी एडल्ट एक्यूज्ड है या फिर एडल्ट ऑफेंडर है उससे। और साथ में जो जुवेनाइल एक्यूज है या फिर ऑफेंडर है उसको रिफॉर्मेशन के लिए सोशल रिहेबिलेशन में भेजना चाहिए। आर्टिकल 12 की अगर बात करें तो आर्टिकल 12 बात करता है कि liberty of movement, right to liberty of movement, मतलब लोगों को अधिकार है, राइट है कि वो उनको आज़ादी से घूम सकते हैं, कहीं पे भी रेजिडेंस, कहीं पे भी रह सकते हैं इस अपनी टेरिटरी के अंदर, चाहें तो एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जा सकते हैं वो। अगर कोई पर्सन है, कोई एलियन है, वो आपकी टेरिटरी में है, किसी भी स्टेट की टेरिटरी में है, उसको तभी एक्सपेल एक्सपेल किया जा सकता है अगर वो किसी तरह का नेशनल सिक्योरिटी के लिए ख़तरा है तो उस टाइम पर। आर्टिकल 14 की अगर बात करें तो आर्टिकल 14 बात करता है कि जो ट्रिब्यूनल से रिलेटेड या कोर्ट से रिलेटेड कि सभी पर्सन इक्वली ट्रीट करे जाने चाहिए, किसी तरह की इम्पार्शलिटी नहीं होनी चाहिए, इम्पार्शल ट्रिब्यूनल नहीं होना चाहिए, सभी को राइट टू हियर मतलब कि नेचुरल जस्टिस के बारे में ये बात करता है। और कोई भी पर्सन अगर मतलब आता है तो मतलब कि जब तक वो गिल्ट साबित ना हो जाए जब तक को उसको जो है इनोसेंट प्रिज्यूम किया जाएगा। और आर्टिकल 15 की बात करें तो आर्टिकल 15 बात करता है कि किसी भी पर्सन को गिल्ट नहीं माना जाएगा किसी भी क्राइम का, किसी भी ऑफेंस का, अगर वो उस टाइम पर वो ऑफेंस या वो एक्ट जो है उस टाइम पर किसी उस, उस कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो इन्फोर्स है या कोई भी क्रिमिनल लॉ या कोई भी इंटरनेशनल नेशनल लॉ के अंदर अगर उस टाइम पर वो क्राइम नहीं है तो उसको क्राइम कंसिडर नहीं किया जाएगा उस एक्ट को। और अगर कोई भी पर्सन कोई ऑफेंस करता है तो उस ऑफेंस के लिए उस टाइम पर जो इन्फोर्स लॉ हैं या पीनल लॉ हैं उसमें जो पनिशमेंट दे रखी है सिर्फ वही पनिशमेंट, उतनी तक ही पनिशमेंट देनी चाहिए, उससे ज़्यादा पनिशमेंट अपनी मर्ज़ी से आर्बिट्रेरी तरीके से नहीं देनी चाहिए, ये भी राइट है। आर्टिकल 17 की अगर बात करें तो आर्टिकल 17 बात करता है कि आर्बिट्रेरी तरीके से या अनलॉफुल तरीके से किसी की भी प्राइवेसी में, किसी भी फैमिली में, किसी के घर में जो है इंटरफेयर नहीं होना चाहिए। आर्टिकल 18 बात करता है फ्रीडम ऑफ थॉट की, कंसाइंस, कंसाइंस की, रिलीजन की, फ्रीडम ऑफ रिलीजन की। कोई किसी की कोई सा भी रिलीजन अपना सकता है, किसी की भी वर्शिप कर सकता है, कोई भी प्रैक्टिस कर सकता है, उसके बारे में बात करता है। किसी भी रिलीजन को फॉलो करते हुए या किसी बिलीव को फॉलो करते हुए उसको ये ध्यान रखना चाहिए कि किसी तरीके से वो दूसरे के राइट को इंटरफेयर ना करे, किसी तरीके से कोई दूसरे का राइट वो वोलेट ना करे, तो इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। पेरेंट्स के पास ये राइट है कि उनके पास ये आज़ादी है कि वो अपने बच्चे को जो चाहें उस रिलीजन में डालें, जो चाहे वो एजुकेशन दें, तो ये भी राइट है। जो आर्टिकल 19 है वो freedom of expression, freedom of speak, ये इन सब की से रिलेटेड है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि राइट टू एक्सप्रेशन तो है और कोई भी इंफॉर्मेशन रिसीव करने का या देने का भी मतलब कि उसको राइट है, पर ये सब चीज़ करते समय उसको ध्यान रखना चाहिए कि नेशनल सिक्योरिटी को या किसी तरह के कोई public ऑर्डर को, किसी तरह की या फिर public हेल्थ को किसी तरह का कोई ख़तरा ना हो, डेंजर ना हो। आर्टिकल 20 की बात करें तो आर्टिकल 20 बात करता है कि वॉर से रिलेटेड प्रोपोगंडा जो है उससे उसको एक तरह से निषेध करता है, या कोई भी रिलीजियस हेटर्ड मतलब कि नफ़रत फैला रहा है रिलीजियस उसके बिहाफ पे, तो इसको भी प्रोहिबिट करता है।
आर्टिकल 21 में पीसफुल असेंबली का जो है या पीसफुल आप एसोसिएशन के बारे में जो है राइट है पर्सन को। और इसमें भी मतलब कि कोई भी अगर आप असेंबली बना रहे हैं या कोई भी एसोसिएशन आप ज्वाइन कर रहे हैं तो ये चीज़ जो है वो नेशनल सिक्योरिटी के लिए, public सेफ्टी के लिए जो है ख़तरा नहीं होना चाहिए या किसी भी public ऑर्डर के अगेंस्ट नहीं होना चाहिए। आर्टिकल 22 बात करता है कि कोई भी पर्सन जो जो एम्प्लॉई हैं या कोई भी, वो कोई भी एसोसिएशन बना सकते हैं, किसी भी ट्रेड यूनियन बना सकते हैं या ट्रेड यूनियन को ज्वाइन कर सकते हैं। आर्टिकल 23 की अगर बात करें तो आर्टिकल 23 बात करता है कि मैन और वुमेन को शादी करने का अधिकार है और फैमिली बनाने का अधिकार है और उससे रिलेटेड, मैरिज से रिलेटेड जो दूसरे अधिकार हैं, डिसोल्यूशन से रिलेटेड मैरिज के, वो भी उनको राइट है। या फिर जो चिल्ड्रन की प्रोटेक्शन से रिलेटेड जो नेसेसरी स्टेप होने चाहिए, प्रोविज़न होने चाहिए, वो भी बनाने का जो है राइट है। आर्टिकल 24 की अगर बात करें तो आर्टिकल 24 बात करता है कि कोई भी हर एक चिल्ड्रन को, हर एक बच्चे को, हर एक चाइल्ड को बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के, मतलब किसी किसी तरह का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए, ना ही रेस के बिहाफ पे, ना ही कलर के बिहाफ पे, ना ही सेक्स, ना ही लैंग्वेज, ना ही रिलीजन, ना ही नेशनलिटी, मतलब किसी के भी बिहाफ पे कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए। और उस बच्चे का ये राइट है कि उसका नाम रखने का, कि उसका कोई ना कोई नाम हो उसके पैदा होने के बाद, और उसको जहाँ पे भी वो पैदा हुआ है उस जगह के जो है नेशनलिटी उसको मिलेगी, तो राइट टू नेशनलिटी का भी उस चाइल्ड को अधिकार है। आर्टिकल 25 बात करता है कि हर एक सिटीजन को जो गवर्नमेंट है उसमें पार्टिसिपेट करने का, या कोई भी public अफेयर्स है या गवर्नमेंट जॉब है उसमें पार्टिसिपेट करने का उसको राइट है बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के। आर्टिकल 26 बात करता है इक्वलिटी बिफोर लॉ, या फिर आप कह सकते हो कि इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ, बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के, मतलब कि हर एक पर्सन को बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के सेम ट्रीट किया जाएगा से लॉ से। अब बात करते हैं पार्ट फोर की, तो पार्ट फोर में आर्टिकल 28 से लेकर 45 तक आते हैं। तो आर्टिकल 28 से लेकर जो 45 तक जो आर्टिकल्स हैं ये बात करते हैं, ये प्रोसीजर बताते हैं कि जो राइट बताए हैं मैंने अभी आपको सारे, उन राइट को किस तरह से इम्प्लीमेंट किया जाए, उसके इम्प्लीमेंटेशन से रिलेटेड प्रोसीजर बताते हैं। और साथ में ये बताते हैं कि जो ह्यूमन राइट कमेटी है उसको किस तरह से गठन किया जाए, किस तरह से उसका इस्टेब्लिशमेंट किया जाए, उसके बारे में बताते हैं। अगर पार्ट फाइव की बात करें तो पार्ट फाइव आर्टिकल 46 उसके अंदर है और 47। तो इन आर्टिकल में यही बताया गया है कि कोई भी मतलब कि जो राइट्स प्रोवाइड या फ्रीडम जो प्रोवाइड की गई है वो यूनाइटेड नेशन के जो चार्टर में जो प्रोविज़न दे रखे हैं उनके अगेंस्ट नहीं होना चाहिए, या फिर जो स्पेशल एजेंसी है यूनाइटेड नेशन की उनके कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट जो है कोई भी आपका फ्रीडम कह सकते हो या फिर राइट्स नहीं होना चाहिए। पार्ट सिक्स की अगर बात करें तो पार्ट सिक्स में आर्टिकल 48 से लेकर 53 तक है, जो कि ये बात करते हैं रेटिफिकेशन और इम्प्लीमेंटेशन, जो इसके कोविनेंट के जो इम्प्लीमेंटेशन से रिलेटेड, उसके कोविनेंट के रेटिफिकेशन से रिलेटेड जो फॉर्मेलिटीज़ हैं उनके बारे में बात करते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, ये हमने बहुत ही शॉर्ट में मतलब कि पढ़ा है उसके बारे में। Thank you. Hello friends, मेरा नाम Nadeem Haidar है और इस वीडियो के अंदर हम पढ़ेंगे international covenant on civil and political rights 1966।